कि आपको किसी कांग से या किसी वस्तु से चैनल प्रेजेंट में डर लगे या पास में डर लगता हो या फ्यूचर में आपको डर लगेगा तो आप यूज करेंगे किसका अफ्रेड आफ के यूज करेंगे इसमें अलगलग डिवाइड है जैसे इसमार अफ्रेड आफ हो जाता है वोजबर अफ्रेड आफ विल बी अफ्रेड आफ जब आपको प्रेजेंट में किसी काम से या किसी वस्तु से डर लगेगा या डर लगता है तो किसके यूज करेंगे आप इसमार अफ्रेड आफ का जैसे, मुझे पढ़ाने में डर लगता है, मुझे जाने में डर लगता है, मुझे खाने में डर लगता है, मुझे आप से डर लगता है, मुझे आपके मम्मी से डर लगता है, मुझे आपके पापा से डर लगता है, मुझे इस खुते से डर लगता है, मुझे इस खुते से ड कि आपकोस कुद्टे से सीडर लगता है थे लगता है था और संस्ते से लगता है थे लिस चैला नहीं नहीं रगता है I was not afraid of teaching क्या आपको पढ़ाने में डर लगता था? Was you afraid of teaching? Were you afraid of teaching? क्या आपको पढ़ाने में डर नहीं लगता था? Were you not afraid of teaching? आपको पढ़ाने में डर क्यों लगता था? Why were you not afraid of teaching? आपको पढ़ाने में डर क्यों नहीं लगता था? Why were you not afraid of teaching? आपको मम्मी से दर क्यों लगता था? Why were you afraid of Mother? आपको मम्मी से दर क्यों ने लगता था? Why were you not afraid of Mother? अब हम लोग future के बारे में बात करेंगे मुझे इंग्लिश बोलने में डर लगेगा? I will be afraid of speaking English मुझे इंग्लिश बोलने में डर नहीं लगेगा? क्या आपको इंग्लिश बोलने में डर लगेगा? क्या आपको इंग्लिश बोलने में डर नहीं लगेगा? आपको इंग्लिश बोलने में डर क्यों लगेगा? आपको इंग्लिश बोलने में डर क्यों नहीं लगेगा? मुझे आपसे डर लगेगा? I will be afraid of you मुझे आपसे डर नहीं लगेगा I will not be afraid of you क्या आपको मुझसे डर लगेगा Will you be afraid of me क्या आपको मुझसे डर नहीं लगेगा Will you not be afraid of me आपको मुझसे डर क्यों लगेगा Why will you be afraid of me आपको मुझसे डर क्यों नहीं लगेगा Why will you not be afraid of me तो आज क्लिए इतना ही मिलते हैं प्रूव नेक्स लेशन में, तिल दिल दिल कीप लॉफिंए स्माइलिंग एंड कीप इंजॉइएंग बाए